Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक पहाड़ी थाली जो Monsoon Special है और उम्मीद करती हूँ ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ये पहाड़ी थाली जो कि देखने में ही काफ़ी डिलीशियस लग रही है। इसके लिए मैंने रात से ही प्रिपरेशन कर दी थी क्योंकि मैं बनाने वाली हूँ पात्रा और वो भी थोड़ा सा डिफरेंट Style में। तो उसके लिए यहाँ पे मसूर दाल मैं सोक करूँगी रात में ही और ये मसूर दाल घर की ही है। ये देख सकते हैं आप, इसमें ना हल्का हल्का सा ब्लैक और ब्राउन कलर का दाना होता है और साइज़ भी इस मसूर दाल का काफ़ी छोटा होता है, इस वजह से टेस्टी भी काफ़ी होती है। तो इसे मैं सोक कर दूंगी। इसमें थोड़ा सा इसका छिलका भी है तो जितना निकल जाएगा वो हम क्लीन कर देंगे और बाकी इसी में रहने देंगे। तो इस तरह से इसको अच्छे से रगड़ते हुए दो तीन बार मैं वॉश करके इसको सोक कर दूंगी ओवरनाइट। वैसे दो तीन घंटे आप रखेंगे तो ये अच्छे से सोक हो जाती है। नेक्स्ट डे मॉर्निंग इस दाल को हम पीस लेंगे। तो ये काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में दाल है तो मैं इसका थोड़ा सा पोर्शन लेके ग्राइंड करूँगी। इसके साथ ही मैं डालूँगी इसमें धनिया, मिर्ची, अदरक और लहसुन। इसका अच्छा फ्लेवर इसमें आता है। तो जो ये मिक्सचर है ना, ये जितना आप टेस्टी बनाएंगे उतना ही आपका जो पात्रा है वो टेस्टी बनने वाला है। तो इसमें मैं अभी बेसिक यही ऐड कर रही हूँ, बाकी मसाले हम बाद में इसमें ऐड करेंगे।
तो यहाँ पर लगभग एक कप जितनी दाल मैं इसमें ले लूँगी ग्राइंडिंग जार में, क्योंकि जो पत्ते भी हैं हमारे पास वो भी छोटे साइज़ के हैं इस बार और बहुत ज़्यादा भी नहीं है, तो उसके लिए इतना सफिशिएंट रहेगा। तो ये मैं पत्ते आपको दिखा देती हूँ, साइज़ बहुत छोटा है इसलिए इनको एक डिफरेंट तरीके से मैं बनाने वाली हूँ। टेस्ट वगैरह में कोई फ़र्क नहीं आएगा, बट बनाने का तरीका सिंपल हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले इसमें हम मिला देंगे कुछ बेसिक मसाले। यहाँ साबुत जीरा मैं ऐड कर रही हूँ, रेड चिली पाउडर, हल्दी, धनिया पाउडर, गरम मसाला और इसके साथ ही इसमें आप थोड़ा सा लेमन जूस ऐड कर सकते हैं या फिर अमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। साथ ही टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर देंगे नमक।
अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे। इसमें आप पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा स्टार्टिंग में, जितना भी ये पिस पाता है उतना इस तरह से पीस लेंगे। थोड़ा बहुत अगर आपको लगता है कि थोड़ा सा हार्ड हो रहा है पीसने में तो आप इसको खोल के हल्का सा चला लें और फिर पीसें तो ये आराम से हो जाता है। और तब भी अगर ये आपको लगता है थोड़ा सा मुश्किल, फिर आप इसमें एक या आधा चम्मच पानी ऐड करके फिर इसको ग्राइंड करें। इसकी कंसिस्टेंसी हमें थिक ही चाहिए, कोर्स चाहिए और थिक। तो इस तरह का कुछ हमें ये मिक्सचर मिल जाएगा।
इस मिक्सचर को आप इस तरह से रखें जैसे आप स्प्रेड करने के लिए रखते हैं किसी चीज़ को, तो ये देखिए इस तरह से। और इसमें जब हम पानी नहीं डालते हैं ना तो जार क्लीन करते टाइम अगर हमें पानी डालने की हल्की सी ज़रूरत पड़ती है तो थोड़ा सा हमारे पास मार्जिन रहता है, इसलिए इसको इस तरह से रेडी किया है। इसको अच्छे से फेंट के हम साइड रख देंगे। ये देखिए पत्ते जो हमारे पास है ना, इनको अच्छे से मैंने वॉश कर लिया था और छन्नी में रख दिया था। अब इनको हम वैसे तो नॉर्मली इसके ऊपर हम स्प्रेड करते हैं लेयर बाय लेयर, बट यहाँ पर मैं इसको सब्जी की तरह कट कर रही हूँ। उनको फोल्ड करेंगे और इस तरह से लेयर्स में कट करेंगे। यहाँ पर कटिंग करते हुए आप ध्यान रखें कि जो आप कट लगा रहे हैं ना वो बहुत पतला भी नहीं होना चाहिए, जैसे हम हरी सब्जी को कट करने के लिए करते हैं उस तरह नहीं, थोड़ा सा मोटा, ताकि ये स्ट्रिप टाइप का बन जाए। तो इसी तरह से सारे मैं कट कर लूँगी और इनको हम मिक्स करेंगे इस मिक्सचर के साथ में। तो यहाँ पर जो स्टार्टिंग में इसकी डंडियाँ सी होती है ना, उनको आप हटा लें क्योंकि ये फिर मुंह में आती हैं। इसके बाद जो सॉफ्ट पोर्शन है उसको आप इस तरह से लेयर्स में कट कर लें। अब सारे कटे हुए अरबी के पत्तों को हम ये दाल के मिक्सचर के साथ फोल्ड करेंगे। हाथों की हेल्प से कीजिएगा ताकि एक एक पत्ते पे अच्छे से ये दाल का मिक्सचर लग जाए। इस तरह से करके इसको थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे। जब आपको लगे ये अच्छे से लग गया है, साइड में हम एक स्टीमर रेडी करेंगे। इसको हम लिड से कवर करके छोड़ देंगे जब तक कि ये अच्छे से हीटअप नहीं हो जाता, इसमें बबल नहीं आने लगते। यहाँ पर हम एक स्टीमिंग प्लेट लेंगे, इसके ऊपर हम इस मिक्सचर को इस तरह से रखेंगे कि एक लॉक के फॉर्म में ये आ जाए। तो इस मिक्सचर को हम लेंगे हाथों में और थोड़ा सा हार्डली प्रेस करके इस तरह से लॉक फॉर्म करेंगे। तो ये जितना भी मिक्सचर है इसमें मैं तीन लॉग इस तरह से बनाऊंगी। आप देख सकते हैं मैं किस तरह से कर रही हूँ। आपको लग सकता है कि इस टाइम पत्ते अलग, दाल अलग, कुछ अजीब सा आपको फील हो रहा होगा, बट ऐसा नहीं है। जब ये सेट हो जाते हैं बहुत अच्छे हो जाएंगे। आप अभी देखेंगे खुद ब खुद। यहाँ पे जितनी भी दाल है उसको अच्छे से मैंने पत्तों के साथ लपेट लिया और इस तरह से लॉग फॉर्म कर दिए हैं। तो तीन ये लॉग मैंने इस तरह से बना दिए हैं, सिलेंड्रिकल शेप में ये कर दिए हैं। जितनी बची हुई दाल है उसको भी ऊपर से अच्छे से स्प्रेड कर दें और ये देखिए रेडी हो गए हैं स्टीमिंग के लिए। अब हम चेक कर लेंगे स्टीमर के पानी को कि कितना वो गर्म हुआ है। यहाँ पे देखिए बबल्स आ रहे हैं। इस टाइम पे हमें इसको इसमें डाल देना है और अब इसको लिड से कवर करके कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे बिना खोले इसको।
नेक्स्ट हम बनाएंगे हरी सब्जी। तो यहाँ पर ये घर की ही कुछ सब्जियाँ हैं जिसमें पालक के पत्ते हैं, राई के पत्ते हैं, साथ ही चौलाई है और इसमें कुट्टू के भी कुछ पत्ते हैं। कुट्टू के पत्ते जो होते हैं ना उसे हमारे कलनिया बोला जाता है और ये पत्ते काफ़ी खट्टे खट्टे से होते हैं। तो किसी भी सब्जी में आप इसे मिला देंगे ना तो बहुत अच्छा सा खट्टापन आता है। और ये एक आयरन रिच होती हैं। वैसे तो हरी सारी सब्जियां ही आयरन रिच होती हैं, बट इसमें आयरन की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इसको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया था दो तीन पानी में और पानी में ही छोड़ दिया था। तो काफ़ी जो मिट्टी होती है ना कई बार पत्तों के बीच में, वो भी मेल्ट होके नीचे बैठ जाती है। तो इस तरह से करने के बाद अब मैं इसको बारीक बारीक कट कर लूँगी।
तो हरी सब्जी पहाड़ी थाली की एक स्पेशलिटी है, हर सीज़न में आपको मिलेगा कोई ना कोई हरा पत्ता जो पहाड़ों में बनाया जाता है। और कढ़ाई भी आयरन की यूज़ की जाती है ताकि उसमें मैक्सिमम आयरन मिले। तो जो हमारी ट्रेडिशनल थालियाँ होती हैं ना, वो हेल्दी भी काफ़ी होती हैं, इसलिए उसमें जो कॉम्बिनेशन होते हैं वो इस तरह से बनाए जाते हैं कि आपको पूरा पोषण मिले। तो यहाँ पर ये सब्जी को हम पहले कट कर लेंगे, फिर इसको सिंपल वे में फ्राई करेंगे।
सब्जी को बनाने के लिए मैंने कास्ट आयरन का ये वॉक लिया है। इसमें हम ऐड करेंगे मस्टर्ड ऑयल। पहाड़ों में जो भी सब्जियां वगैरह बनती हैं, स्पेशली हरी सब्जी तो मस्टर्ड ऑयल में ही बनती है। इसमें मैंने थोड़ी सी रेड चिली, जीरा और जखिया ऐड किया है। जखिया मैंने कई बार आपको बताया है, पहाड़ में यूज़ होता है, स्पेशली गढ़वाल वाले रीजन में वो जखिया काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। और ये मस्टर्ड सीड की तरह लगता है बारीक बारीक। तो ये आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। इसको अच्छे से तड़कने देंगे। उसके बाद इसमें जो हरी सब्ज़ी हमने कट की है वो ऐड कर देंगे। हरी सब्ज़ी कई बार आपने देखा होगा मेरे वीडियोस में मुझे बनाते हुए, बहुत ही सिंपल तरीका होता है हम लोगों का। यहाँ पे जैसे तड़का हम लगाते हैं उसके बाद जितनी सब्जी है वो इसमें ऐड कर देंगे। और देखिए क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा है, पर धीरे धीरे इसमें से पानी निकलता है तो ये कम हो जाएगी। तो थोड़ी देर आप लिड से कवर कर लें और जैसे जैसे ये थोड़ी सी कम होती है ना उसको आप हिलाते रहें। उसके बाद ही आप सारे मसाले डालें। अगर आप स्टार्टिंग में सारे मसाले डाल देंगे ना तो हो सकता है थोड़ा सा टेस्ट आप नमक वगैरह थोड़ा सा तेज़ हो सकता है। तो जब इसकी क्वांटिटी थोड़ी सी कम हो जाए तब इसमें आप बेसिक मसाले हल्दी, मिर्ची, धनिया और नमक ऐड कर दें और इसको अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करके लिड से कवर करके छोड़ देंगे। इसमें जितना पानी है उसी में ये सब्जी कुक होने वाली है और आयरन कढ़ाई में है तो बहुत ही अच्छे से ये हल्के से डार्क कलर की भी हो जाती है। तो इसको मैंने छोटी गैस पे रखा हुआ है और सिम कर दी है आंच। पीछे हमारे जो पात्रा हैं वो भी ऑलमोस्ट डन हो गए हैं, 20 मिनट से ज़्यादा ही हो गया था और मैं भूल गई थी। तो अभी मैं गैस बंद कर दे रही हूँ, इसको एज it is हम रख देंगे। थोड़ी देर में हाँ मैं आपको दिखा रही हूँ ये सब्जी की क्या कंडीशन है। सब्जी हमारी बहुत अच्छे से ड्राई हो चुकी है और ये देखिए क्या बढ़िया कलर इसके ऊपर आ गया है। तो इसको अब आयरन वॉक से निकाल के हम एक बर्तन में अलग से रख देंगे, अदरवाइज़ ये सब्जी बहुत ज़्यादा काली हो जाती है। तो ये देखिए सब्जी हमारी रेडी है। इसको मैं ट्रांसफ़र कर रही हूँ एक बोल में और इसी वाले पैन में मैं जो हमने पात्रा बनाए हैं उसका तड़का बनाने वाली, तो इमीडिएटली इसको क्लीन करके मैं इस तरह से ड्राई करती हूँ। तो यहाँ पे इसको गर्म करके मैंने ऐसे रख दिया है। अभी यहाँ पर मैं बनाने वाली हूँ चावल, तो मैं कुकर में ही चावल बना रही हूँ और आज मैं बनाऊँगी ट्रेडिशनल जो हमारे यहाँ बनते हैं लाल चावल। तो वो मैंने ले लिए हैं दो कप जितना, उसमें पानी मैंने इस तरह से बढ़ा दिया है। तो मैं फिंगर से ही नापती हूँ, स्टार्टिंग से मुझे आदत है लाल चावल के लिए। तो वैसे तो मैं जो वाइट राइस है वो राइस कुकर में बनाती हूँ, बट ये वाले मैं बनाती हूँ इसमें, क्योंकि इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा जाता है और थोड़ा सा सॉफ्ट ये चावल इसमें बनते हैं। तो राइस कुकर में मैंने इस तरह से चावल रख दिए हैं।
और यहाँ पे चावल हो गया है, दाल ऑलरेडी मैंने बॉईल करके रखी हुई है तो वो जस्ट मुझे तड़का लगाना है। और आज मैं राजमा की दाल बनाने वाली हूँ क्योंकि हमारे यहाँ राजमा भी काफ़ी पॉपुलर है गढ़वाल की, तो वो वाली राजमा मैं बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले जो पात्रा के लिए मैंने तैयारी करनी है वो मैं कर देती हूँ। तो पात्रा हमारे इस तरह से बॉईल हो गए हैं, ठंडे भी हो गए हैं। तो अभी ये मस्टर्ड ऑयल या फिर घी में आप इनको फ्राई कर सकते हैं। तो मैंने सेम कास्ट आयरन के वॉक में मैंने डाल दिया है मस्टर्ड ऑयल, उसे थोड़ा सा गर्म होने देंगे। और यहाँ पर जो ये पात्रा के लॉग मैंने बनाए थे उसको मैं आपको कट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए, थोड़ा थिक थिक ही कट कीजिएगा, इसमें लेयर्स निकलती नहीं है, बहुत अच्छे से चिपकी होती हैं। जब हम राउंड करके लेयर करके करते हैं तो उसमें कई बार लेयर्स निकलती भी रहती हैं, बट इसमें नहीं निकलती हैं और लेयर्स आपको दिख भी रही होंगी। ये देखिए इस तरह के हो जाते हैं, ये राउंड नहीं बनता बट हाँ हाफ सर्कल टाइप के इसके बन जाते हैं। और जो ये एक्स्ट्रा लॉग हमारे पास है इनको आप स्टोर करके रख सकते हैं फ्रिज में एक हफ्ते के लिए, और जब आपको खाना हो उस टाइम पे आप इनको हल्का सा डीप फ्राई या फ्राई कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं मस्टर्ड ऑयल में सेलो फ्राई इनको करूँगी। तो जीरा जखिया मैंने ऐड किया है यहाँ पे, और मैं अच्छी क्वांटिटी में डालती हूँ, उसका टेस्ट मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। इसके बाद रेड चिली को छोटा छोटा पीस करके इसमें ऐड कर देंगे। मेरे पास करी पत्ता भी रखा हुआ था तो इसको भी मैं छोटा छोटा चॉप करके इसमें ऐड कर दूंगी। ये ज़रूरी नहीं है, पहाड़ी रेसिपीज़ में नहीं जाता है, बट मुझे फ्लेवर पसंद है इस वजह से मैं डाल रही हूँ। आप सिर्फ जीरा जखिया का तड़का इसमें लगा सकते हैं, ऊपर से रेड चिली डाल सकते हैं या फिर चाट मसाला थोड़ा सा स्प्रिंकल कर सकते हैं। इसके बाद ये सारे पीसेस हम इस तरह से अरेंज कर देंगे। ये तवा बहुत जल्दी गर्म हो जाता है तो इसमें हम इसको हल्की आंच पे छोड़ेंगे जब तक कि हल्की सी ब्राउनिंग और क्रिस्पनेस नहीं आ जाती नीचे से। उसके बाद ऊपर से हल्का सा चाट मसाला और रेड चिली पाउडर मैंने डाला है। जैसे एक तरफ से ये ऑयल को एब्जॉर्ब कर लेते हैं और थोड़े से क्रिस्प हो जाते हैं, बस इसको हम पलट लेंगे और दोनों तरफ से इस तरह से ब्राउन होने पर ये हमारे रेडी हो जाएंगे पात्रा। तो आप मुझे बताइएगा आपने इस मेथड से कभी बनाए हैं या आप भी उस तरह से लेयर करके बनाते हैं। आज मेरे पास पत्ते छोटे थे तो मैंने ये वाला मेथड ट्राई किया, बट मेरी मदर हमेशा यही वाला मेथड ट्राई करती हैं और बहुत ही सिंपल हो जाता है इससे। बट मुझे लगता था कि लेयर्स अच्छी नहीं आती, बट आज मैंने ये ट्राई किया और लेयर्स भी बहुत अच्छी आई हैं। तो आगे से मैं भी ऐसे ही बनाने वाली हूँ। अब लास्ट हम बनाने वाले हैं दाल। तो, तो दाल पे बस घी का तड़का ही लगाना है मुझे, तो घी मैंने डाला है, उसमें मैंने जीरा ऐड किया है और अब इसमें मैं थोड़ी सी हींग और रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ, देगी मिर्च वाला। और इसमें मैंने बॉयल दाल ऐड कर दी है राजमा की। इसमें मैंने सारे मसाले ऑलरेडी डाले हुए थे दाल को बॉईल करते हुए, टमाटो प्यूरी भी डाली हुई थी, तो मैंने इसमें कुछ भी अभी ऐड नहीं किया है। अब हमारी थाली बनकर रेडी है, मैं आपको सर्व करके दिखाती हूँ। ये लाल चावल देखिए इस तरह से बनते हैं, बल्कि आज थोड़ा सा पानी कम ही हो गया और, और थोड़ा सा स्टिकी से होना चाहिए था, जैसे पहाड़ी भात जो बनता है उस तरह का, बट ये वैसा नहीं बना है। तो उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट है दाल, जो कि राजमा है। पहाड़ों में काफ़ी उगाई जाती है राजमा। जो हमारे सेब के बगीचे होते हैं उसके नीचे जो जगह बचती है उसमें राजमा उगाई जाती है, तो काफ़ी अच्छी, क्योंकि सर्दी वाली जगह पे राजमा काफ़ी अच्छी होती है।
और इसके बाद यहाँ पे सर्व कर दी है मैंने हरी सब्जी, जो कि मिक्स हरी सब्जी है, साथ ही में खीरा और ये हमारे पात्रा जो कि आज थोड़े से नए स्टाइल में मैंने बनाए हैं और काफ़ी अच्छे बने हैं और फ्लेवरफुल भी हैं। इसके साथ ही यहाँ पर ये खीर बनाई थी सावन में, तो वो मैंने सर्व कर दी है। मीठे में आप कुछ भी रख सकते हैं, दाल के ऊपर थोड़ा सा डाल दिया है घी और ये हमारी थाली हो गई है कंप्लीट। आजकल आम का सीज़न है तो आप साथ में आम भी सर्व कर सकते हैं और ये कंप्लीट थाली खाने में बहुत ही अमेजिंग लगती है। आप ट्राई ज़रूर करके देखिएगा, आपको ये ज़रूर पसंद आएगी। सिंपल है बट काफ़ी ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस।